Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों आज हम करने जा रहे हैं Class-8 का चैप्टर नंबर 7 Part-2। तो हम 30 तक क्वेश्चन कर चुके हैं, 30 तक क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे, तो 31 से क्वेश्चन स्टार्ट करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, लेट्स बिगिन। राजस्थान के वे 8 जिले जिनकी जनसंख्या वृद्धि दर भारत की औसत जनसंख्या दर 17.6% से कम थी, यानी 2011 की जो जनगणना हुई थी उसमें भारत की औसत दर जनसंख्या दर कितनी थी? 17.6%। और राजस्थान के ऐसे 8 जिले हैं जिनकी औसत जनसंख्या वृद्धि दर जो है वो उससे भी कम रही। तो वो कौन से 8 जिले हैं? तो कौन से 8 जिले हैं वो? झुंझुनू, पाली, बूंदी, चित्तौड़गढ़, सीकर, हनुमानगढ़ और टोंक। कौन कौन से? झुंझुनू, पाली, बूंदी, चित्तौड़गढ़, सीकर, हनुमानगढ़ और टोंक। ये वो 8 जिले हैं जहां भारत की औसत जनसंख्या दर जो कि 17.6% रही थी 2011 की जनगणना में, उससे भी कम जनसंख्या वृद्धि दर इन 8 जिलों की रही थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। लिंगानुपात किसे कहा जाता है? लिंगानुपात किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? प्रति हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या। जैसे कि मान लीजिए 1000 पुरुष हैं और उसी जगह पे मान लो 888 जो जनसंख्या है केवल स्त्रियों की हो, तो वो क्या कहलाएगा? उसका लिंगानुपात कहलाएगा। लिंगानुपात क्या होगा? 888 होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए। भारत के किन राज्यों अथवा केंद्र शासित प्रदेशों में स्त्रियों की संख्या पुरुषों से अधिक है? भारत के किन राज्यों अथवा केंद्र शासित प्रदेशों में स्त्रियों की संख्या पुरुषों से अधिक है? तो देखिए हमारे देश में ज्यादातर ऐसे जिले तो ऐसे राज्य हैं, ऐसे केंद्र शासित देश हैं जहां पर पुरुषों की संख्या ज्यादा है, लेकिन कुछ ही जिले ऐसे हैं जहां स्त्रियों की संख्या ज्यादा है। और वो कौन-कौन से हैं? केरल और पुदुचेरी ऐसे राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में आते हैं जहां पर स्त्रियों की संख्या ज्यादा है और पुरुषों की संख्या कम। अन्यथा पूरे देश के अंदर स्थिति उल्टी है, पुरुषों की संख्या बहुत ज्यादा है और स्त्रियों की कम होती जा रही है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात क्या है? राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार लिंगानुपात क्या है? क्या था यहाँ पे? 928। राजस्थान पूरे स्टेट का जो आपका लिंगानुपात था, यानी 1000 पुरुषों पे 928 स्त्रियां हैं। पहले ये रेशियो और भी कम था, लेकिन अब धीरे-धीरे सुधर रहा है और ये अच्छी बात है, क्योंकि अगर ये लिंगानुपात कम होता जाता है, यानी पुरुषों प्रति हजार पुरुषों पे अगर स्त्रियों की संख्या कम होती जाती है, तो बहुत सारे हमारे एक तरीके से समाज का पतन होने लगता है, स्त्रियों के प्रति आक्रामकता और क्रिमिनल क्राइम्स बढ़ने लगते हैं, जो कि हमारे लिए समाज के लिए बहुत ही नुकसानदेह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार छह वर्ष से कम आयु के बच्चों में लिंगानुपात क्या है? राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार छह वर्ष से कम आयु के बच्चों में लिंगानुपात क्या है? यानी इसका अर्थ ये है कि जब 2011 की जनगणना हुई थी तब छह वर्ष से कम जो बच्चे थे उनके बीच में लिंगानुपात क्या था? तो देखिए उस वक्त लिंगानुपात मात्र आठ सौ अट्ठासी था और ये एक बुरे भविष्य का संकेत है, क्योंकि स्त्रियों की अगर संख्या कम होने लगी तो सामाजिक पतन स्टार्ट हो जाएगा और ये बहुत नुकसानदेह होगा। ये जो ट्रिपल एट का नंबर है ये छः वर्ष से कम आयु के बच्चों में जो जनगणना हुई थी उसमें मात्र एक हज़ार पुरुष बच्चों के ऊपर, मेल के ऊपर मात्र आठ सौ अट्ठासी ही लड़कियाँ थी, यानी आठ एक हज़ार लड़के और आठ सौ अट्ठासी लड़कियाँ पैदा हुए। तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत सरकार द्वारा देश में महिला सशक्तिकरण एवं बेटियों के अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए जनवरी 2015 में देश में किस योजना को प्रारंभ किया गया है? भारत सरकार द्वारा देश में महिला सशक्तिकरण एवं बेटियों के अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए जनवरी 2015 में देश में किस योजना को प्रारंभ किया गया है? तो देखिए इस योजना को बहुत ज़्यादा आपने देखने को मिलेगा, आपने पढ़ा भी होगा लेकिन आपको याद नहीं है तो बता देते हैं, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ जो योजना है वो जनवरी 2015 में भारत सरकार द्वारा लागू की गई थी और ये किसके लिए की गई है? महिला सशक्तिकरण और बेटियों के अधिकारों को सुनिश्चित करने के लिए। बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ कब की गई थी, ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है। जनवरी 2015 में भारत सरकार द्वारा बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना लागू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना का उद्देश्य क्या है? बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ योजना का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य क्या है? बेटियों को शिक्षा द्वारा सामाजिक आर्थिक आधार पर आत्मनिर्भर बनाना। बेटियों को शिक्षा द्वारा सामाजिक और आर्थिक आधार पर आत्मनिर्भर बनाना, ये इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता कितने प्रतिशत है? राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार राज्य की कुल साक्षरता कितने प्रतिशत है? तो कितने प्रतिशत है? मात्र छियासठ पॉइंट दस प्रतिशत, छियासठ पॉइंट वन जीरो परसेंट जो है वो राजस्थान की कुल साक्षरता है। देखिए जैसे जैसे साक्षरता का रेशो बढ़ता है वैसे वैसे ही लिंगानुपात भी बढ़ता है। अभी आपको इसको देखने को मिलेगा, केरल में शिक्षा का जो वो स्तर है वो काफ़ी अच्छा है और इसीलिए वहाँ पर स्त्रियों का लिंगानुपात ज़्यादा है, ठीक है। और राजस्थान के अंदर यही स्थिति काफ़ी विपरीत है, जहाँ साक्षरता कम है वहाँ लिंगानुपात भी कम है, क्योंकि नॉलेज नहीं होने पर अक्सर परेशानियों का कारण बनता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो कौन सा जिला है? तो देखिए कोटा जिला है, जहां पर सर्वाधिक साक्षरता है छिहत्तर पॉइंट छह प्रतिशत। कोटा में छिहत्तर पॉइंट छह प्रतिशत साक्षरता राजस्थान में सर्वाधिक 2011 की जनगणना के अनुसार दर्ज हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? कौन सा है ये? झुंझुनू। झुंझुनू में पुरुष साक्षरता सर्वाधिक पाई गई है। ठीक है, 2011 की जनगणना में सर्वाधिक पुरुष साक्षरता झुंझुनू में दर्ज की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सन 2011 की गणना के अनुसार सर्वाधिक स्त्री साक्षरता वाला जिला कौन सा है? इसमें स्त्री साक्षरता वाले जिले के बारे में बात करें तो वो कोटा है। कोटा के अंदर सर्वाधिक साक्षरता प्रतिशत, कोटा के अंदर स्त्री साक्षरता का प्रतिशत दर्ज किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सन 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? अभी तक हमने क्या पढ़ा? सबसे ज्यादा वाला। अब हम क्या पूछ रहे हैं? सबसे कम साक्षरता वाला। सबसे ज्यादा साक्षरता किसमें थी? आपकी सबसे ज्यादा साक्षरता कोटा में थी, और स्त्रियों में सब सबसे ज्यादा साक्षरता भी कोटा के अंदर थी, और सबसे ज्यादा पुरुष साक्षरता झुंझुनू के अंदर थी। और अब हम कर रहे हैं सबसे कम साक्षरता वाले जिले की बात, तो वो है जालौर। जालौर के अंदर सबसे कम साक्षरता चौवन पॉइंट नौ प्रतिशत मात्र है। टोटल जो साक्षरता है, सबसे कम साक्षरता कहाँ है? जालौर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम पुरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है? पुरुष साक्षरता वाला जिला है प्रतापगढ़। सबसे कम शिक्षित पुरुष कहाँ पे हैं? प्रतापगढ़ के अंदर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसी तरह स्त्री साक्षरता सबसे कम किस जिले में है राजस्थान के अंदर? तो किस जिले के अंदर है? जालौर के अंदर। जालौर के अंदर स्त्री साक्षरता जिले में सबसे कम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार हिंदू धर्मावलंबियों की आबादी कितने प्रतिशत थी? यानी हिंदू धर्म मानने वाले जो लोग हैं, आपको पता है हमारा देश धर्मनिरपेक्ष है, इसलिए यहाँ सभी धर्म के लोग निवास करते हैं। धर्मनिरपेक्ष का अर्थ क्या हुआ? यहाँ पे किसी भी धर्म की उपेक्षा नहीं की जाती, यहाँ सभी का सम्मान किया जाता है, सभी धर्मों का। इस वजह से यहाँ सभी धर्म के लोग निवास करते हैं, और यही कारण है कि यहाँ अलग-अलग धर्म के आधार पर भी जनगणना निकाली जाती है। तो 2011 की जनगणना के अनुसार हिंदू धर्मावलंबियों की आबादी कितने प्रतिशत थी भारत के अंदर? वो थी 88.5%, यानी 88.5% जो थे वो केवल हिंदू भारत के अंदर निवास कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार मुस्लिम धर्मावलंबियों की आबादी कितने प्रतिशत थी? भारत में 2011 की जनगणना के अनुसार मुस्लिम धर्मावलंबियों की आबादी कितनी प्रतिशत थी? तो वो थी 9.1 प्रतिशत। ठीक है, कितनी थी? 9.1 प्रतिशत मुस्लिम धर्म को मानने वाले लोग भारत में निवास कर रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की आधिकारिक भाषा कौन सी है? राजस्थान की आधिकारिक भाषा कौन सी है? बहुत से लोग अलग अलग भाषाओं को देते हैं, कोई राजस्थानी बोल देता है, लेकिन एग्जैक्टली इसकी जो भाषा है वो हिंदी ही है। राजस्थान की जो आधिकारिक भाषा है वो कौन सी है? हिंदी भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थानी आर्य भाषा परिवार का एक भाषा समूह है जिसमें कौन सी बोलियां सम्मिलित हैं? राजस्थानी जो है आर्य भाषा परिवार का एक भाषा समूह है जिसमें कौन सी बोलियां सम्मिलित हैं? देखिए हम बोलियां पूछी गई हैं और बोलियां कौन कौन सी हैं? मारवाड़ी, मेवाड़ी, वागड़ी, ढूंढाड़ी और शेखावटी। ये बोलियां कैसी हैं? ये राजस्थानी भाषा के अंतर्गत आती हैं और ये आर्य परिवार भाषा का एक समूह है। राजस्थानी क्या है? आर्य भाषा परिवार का एक भाषा समूह है। और यहाँ पे जो बोलियां बोली जाती हैं राजस्थानी की वो कौन कौन सी हैं? मारवाड़ी, मेवाड़ी, वागड़ी, ढूंढाड़ी और शेखावटी। इसी तरह जो अन्य भाषाएं हैं जिसमें राजस्थानी भाषा का पुट नहीं है वो कौन कौन सी हैं? भीली, मेवाती, गुजराती, उर्दू और ब्रज भाषा। ये कहाँ की हैं? ये राजस्थानी भाषा का पुट नहीं है इनके अंदर। ये कौन कौन सी हैं? भीली, मेवाती, गुजराती, उर्दू और ब्रज भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में जनजातीय आबादी किन जिलों में निवास करती है? राजस्थान में जनजातीय आबादी किन जिलों में निवास करती है? तो किन जिलों में निवास करती है? उदयपुर, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़ व बांसवाड़ा से लेकर बूंदी, कोटा, सवाई माधोपुर, टोंक, जयपुर जिलों में ये निवास करती है। कहाँ कहाँ पे? उदयपुर, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़ व बांसवाड़ा से बूंदी, कोटा, सवाई माधोपुर, टोंक, जयपुर जिलों में ये निवास करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य की प्रमुख जनजातियां कौन कौन सी हैं? देखिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये रिपीट भी हो चुका है एक बार पेपर में, तो इसको ध्यान रखिएगा। राजस्थान राज्य की प्रमुख जनजातियां कौन कौन सी हैं? भील, गरसिया, मीणा और सहरिया। देखिए कौन कौन सी हैं? भील, गरसिया, मीणा और सहरिया। यहाँ पे अभी हम सहरिया के बारे में भी बात करेंगे। भील, गरसिया, मीणा और सहरिया जो है ये राजस्थान की प्रमुख जनजातियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या किस जनजाति की है? राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या किस जनजाति की है? तो कौन सी जनजाति है? मीणा। कौन कौन मीणा जो जनजाति है राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या है इस जनजाति की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत सरकार द्वारा राजस्थान की एकमात्र जनजाति जिसे आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल किया गया है। भारत सरकार द्वारा राजस्थान की एकमात्र जनजाति जिसे आदिम जनजाति समूह की सूची में शामिल किया गया है। ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, इसका ध्यान रखिएगा। और वो कौन सी है? सहरिया। भारत सरकार ने सहरिया जो जनजाति है राजस्थान की, उसको आदिम जनजाति के तौर पर सम्मिलित किया है। और ये रहती कहाँ है? बारां जिले की शाहबाद व किशनगंज तहसीलों में ये सर्वाधिक इनकी जनसंख्या मिलती है। बारां जिले की शाहबाद व किशनगंज तहसीलों में सर्वाधिक जनसंख्या सहरिया जनजाति की पाई जाती है। और ये भारत सरकार द्वारा राजस्थान की एकमात्र जनजाति है जिसे आदिम जनजाति समूह में सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान राज्य की सबसे प्राचीन जनजाति कौन सी है? राजस्थान राज्य की सबसे प्राचीन जनजाति कौन सी है? तो हम सभी जानते हैं भील जनजाति राजस्थान की सबसे प्राचीन जनजातियों में सम्मिलित है। राजस्थान की सबसे प्राचीन जनजाति कौन सी है? भील जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भीलों की भाषा कौन सी है? भीली या वागड़ी। भीलों की जो भाषा है भीली या वागड़ी में किस भाषा के शब्द पाए जाते हैं? भीलों की भाषा में किस भाषा के शब्द पाए जाते हैं? तो कौन सी भाषा है? द्रविड़ व मुंडा। द्रविड़ व मुंडा जो भाषा है इनके शब्द भीलों की भाषा में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सहरिया शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से है? सहरिया शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से है? सहरिया जनजाति है राजस्थान की, जो कि आदिम जनजाति के तौर पर सम्मिलित की है भारत सरकार के द्वारा, है ना। तो सहरिया शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से है? ये फारसी भाषा के सहर शब्द से है, जिसका अर्थ क्या होता है? जिसका अर्थ होता है, जिसका अभिप्राय क्या है? जंगल या वन के निवासी। शहर का अर्थ क्या होता है? जंगल या वन के निवासी। फारसी भाषा का शहर जो शब्द है जिससे सहरिया बना है, उसका अभिप्राय होता है जंगल या वन के निवासी। तो, तो इसी के साथ आपके होते हैं क्वेश्चन समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।